Hello everyone, welcome back to the Knowledge Hub. आज हम Knowledge Hub के इस वीडियो में class nine surface and area and volume के आगे के क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। 13.2 जो सिलेंडर से रिलेटेड है। बिफोर सॉल्विंग द क्वेश्चन पहले तो हम कॉन्सेप्ट क्लियर कर लेते हैं जो total surface area and lateral surface area क्या है सिलेंडर का, ठीक है। तो आइए सिलेंडर का देख लेते हैं, इसका पहले कॉन्सेप्ट क्लियर कर दीजिए। देखिए बेसिकली देखिए सिलेंडर मतलब देखिए कोई भी चीज़ ऐसे है, ठीक है, वो सिलेंडर है, ठीक, ये रहा सिलेंडर। अब देखिए जो सिलेंडर होता है उसके ऊपर के साइड एक सर्किल होता है और नीचे के साइड एक सर्किल होता है, ठीक है। अब देखिए टोटल Surface Area और लेटरल Surface Area के पहले हम फॉर्मूला लिख देते हैं। जैसे total surface area, total surface area of cylinder, cylinder का फॉर्मूला होता है two pi R R plus H, ठीक है। और लेटरल Surface Area का, lateral surface area short form पे लिख देते हैं। लेटरल Surface Area का फॉर्मूला होता है of cylinder is equal to two pi R H, ठीक है। अब देखिए total surface area of formula जब हम निकालते हैं सिलेंडर का, तो बेसिकली क्या होता है कि इसका जो ये जो है, जो गोला पोर्शन होता है यहाँ पे, इसका एरिया पूरा निकालते हैं, दोनों तरफ का, ऊपर का जो सर्किल होता है उसका भी एरिया निकालते हैं और नीचे का सर्किल का भी एरिया निकालते हैं। लेकिन जब लेटरल Surface Area होता है तो जैसा कि हमने क्यूबाइड में बताते हैं, क्यूबाइड में और क्यूब में बताया था कि वो हॉलो होता है, तो इसी तरीके से ये भी हॉलो होता है। बेसिकली आप जब यहाँ से हार्ट डालेंगे तो यहाँ से आपका निकल जाएगा, तो ये होता है हॉलो, मतलब ऊपर नीचे खुला होता है, ठीक है। तो लेटरल सरफेस ये एरिया ये होता है two pi R H, two pi R R plus H. By the chance, by chance अगर ऐसा कोई क्वेश्चन आ जाए कि सपोज that कि कोई सिलेंडर है, उसका वो एक साइड खुला हुआ है, ठीक है, सिर्फ एक साइड, मतलब ये वाला पोर्शन सपोज that खुला हुआ है लेकिन नीचे से बंद है, तो ऐसे केस में टोटल Surface Area का फॉर्मूला हो जाएगा ये। अब आप इसमें देखिए ऐसे केस में क्या कर सकते हैं, ये कर सकते हैं, या तो आप लेटरल Surface Area में प्लस कर दें जो एरिया ऑफ द सर्किल होता है। एरिया ऑफ द सर्किल का फॉर्मूला क्या होता है, एरिया ऑफ सर्किल का, सर, एरिया ऑफ सर्किल का फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर, और पेरीमीटर टू पाई आर होता है, तो कंफ्यूज मत हो गया, पाई आर स्क्वायर. तो इसमें आप पाई आर स्क्वायर ऐड कर सकते हैं, ठीक है, ये नीचे वाला एक, क्योंकि कह रहा है एक तरफ से खुला है, बाई चांस कहता है अगर ए, एक तरफ से आ, खुला है आ, मतलब इधर से बंद होगा, तो इस, इस केस में इसमें तो जो lateral surface area two pi R H उसमें पाई आर स्क्वायर ऐड कर देंगे, और या तो आप टोटल Surface Area में से पाई आर स्क्वायर माइनस कर दीजिए, तो ये हो जाएगा फॉर्मूला। तो ये चीज़ आपको याद रखना है, तो यही है कॉन्सेप्ट रिलेटेड, ठीक है। तो लेटरल में और टोटल Surface Area में कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। टोटल Surface Area जब हम किसी सिलेंडर का निकालते हैं तो बेसिकली पूरा टोटल Surface Area निकालते हैं, मतलब ये पूरा, ठीक है, ऊपर सर्किल वो सारा मतलब एकदम पैक्ड है, जैसे वो पेट्रोल वाली गाड़ी होती है ना, पेट्रोल वगैरह यहाँ से यहाँ तक ट्रांसफ़र निकाल करती है, वो सिलेंडर के फॉर्म में होती, तो वो दोनों हर तरफ से पैक होती, तो एक तरीके से उसका टोटल Surface Area, तो वो मतलब वो जो आ, वो जो मतलब बना है पूरा इक्विपमेंट जिसमें पेट्रोल भरा हुआ है, उस ड्रम को बनाने में कितना आ, मतलब पूछ दिया अगर उस ड्रम को बनाने में सपोज डेट उस ड्रम को बनाने में कितना एरिया लगा होगा, वो आ, क्या कहते हैं स्टील या जो भी एल्युमिनियम है या आयरन है कितना लगा होगा, तो इस केस में हम टोटल Surface Area निकाल देंगे। लेकिन अगर कोई डब्बा है कह रहा है कि नहीं दोनों तरफ से खुला है तो लेटरल, एक तरफ से खुला है तो two pi R H plus pi R square H, तो ऐसे हम कर सकते हैं। तो आइए इसी बेस पे हम इसके पहले क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो हम पहला क्वेश्चन हम देख लेते हैं Excercise 13.2 का क्या है। तो ये रहा हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है the curved surface area of a right circular triangle of height 14 centimetre is 88 centimetre square. देखिए कर्व्ड Surface Area से आप कंफ्यूज मत होइएगा, कर्व्ड Surface Area मींस वही लेटरल Surface Area, ठीक है। Find the diameter of the base of the cylinder, ठीक है। तो बेसिकली इसका डायमीटर निकालना है, ठीक है, डायमीटर और पाई का वैल्यू 22/7, ठीक है। तो एक कर्व्ड Surface Area है, उसका उसकी हाइट है ये दिया हुआ है, उसकी एरिया दिया है, तो हमें बेसिकली डायमीटर निकालना है। तो आइए फॉर्मूला क्या होता है लेटरल Surface Area का, लेटरल Surface Area, आप कर्व्ड Surface Area भी लिख सकते हैं, यहाँ कर्व्ड एरिया मेंशन है तो लेटरल को ही कर्व्ड करते हैं। तो curved curved surface area of cylinder, ठीक है, इज इक्वल टू हो जाता है टू पाई आर एच। तो कर्व्ड Surface Area की वैल्यू ऑलरेडी 88 दिया है, तो यहाँ पे 88 लिख देते हैं और यहाँ पे लिख देते हैं two into twenty two upon seven. R की वैल्यू तो हमें पास है नहीं, क्योंकि आर ई की मदद से तो हम डी निकालेंगे, इसका डायमीटर पूछ रहा है, और एच हमारा है 14, ठीक है। तो ये हो गया two seven two two seven two जा फोर्टीन, ठीक है। तो ये हो जाएगा 88 इज इक्वल टू, अब इन सबको मल्टीप्लाई कर देंगे तो 44, 44 में ये हो जाएगा 88 R, 88 R is equal to हो जाएगा, क्या हो जाएगा 88। तो आर इज इक्वल टू कितना हो जाएगा 88 अपॉन 88। तो आर की वैल्यू क्या आ जाएगी, आर की वैल्यू आ गया 1 सेंटीमीटर, ठीक है, 1 सेंटीमीटर मतलब रेडियस 1 सेंटीमीटर है। अब देखिए डायमी-, डायमीटर का रेडियस का फॉर्मूला क्या होता है, r is equal to D upon two होता है। तो d is equal to क्या हो जाएगा, d is equal to हो जाएगा, अगर हम d is equal to निकालेंगे तो d, इसका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो d is equal to हो जाएगा टू आर, ठीक है, टू आर हो जाएगा। तो यहाँ पे तो हम निकाल देंगे D is equal to two R, पाई हम लिख रहे हैं आर, ठीक है। तो आर की वैल्यू कितना है, ये तो ये हो गया टू सेंटीमीटर। तो इसी के साथ हमें इसका क्वेश्चन का आंसर मिल गया, ठीक है। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टू जो है वो कह रहा है it is required to make a close cylindrical tank, uh, tank, cylindrical tank of height 1 meter and the base diameter is 140 centimeter from the metal sheet. How much square meter of the sheets are required for the same? ठीक है, तो बेसिकली हमें क्या एक एक क्लोज्ड, एक क्लोज्ड क्या सिलेंड्रिकल टैंक बनाना है। मतलब क्लोज्ड मतलब बाय हमने जैसा कि बताया था कि क्लोज्ड कह रहा मतलब यहाँ यहाँ सर की सब सबकी एरिया निकलने वाली, तो यहाँ पे हम टोटल Surface Area निकालेंगे। तो बेसिकली वही पूछ रहा है कितना मेटल सीट रिक्वायर्ड होगा, तो जितना टोटल Surface Area रहेगा उतना ही रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारी हाइट है, पहले यहाँ पे लिख देते हैं, जो हाइट है वन मीटर दिया हुआ है और जो डायमीटर है वो दिया है वन फोर्टी सेंटीमीटर। देखिए ये सेंटीमीटर में या मीटर में, तो हम इसको निकाल लेते हैं, इसको कन्वर्ट कर देते हैं, ठीक है। कन्वर्ट या तो आप इसे कन्वर्ट कर लीजिए सेंटीमीटर में, या इस सेंटीमीटर को आप मीटर में कन्वर्ट कर लीजिए, ठीक है। तो अब दोनों में से एक कर सकते हैं, ठीक है। तो पहले तो हम रेडियस निकाल देते हैं। Radius is equal to one forty two upon two is equal to हो जाएगा सेवेंटी सेंटीमीटर। सेवेंटी सेंटीमीटर रेडियस आ गया। तो अब इसको हम कन्वर्ट करेंगे मीटर में, तो क्या करेंगे, ये छोटा है इसको बड़े में कन्वर्ट करना है, तो सेवेंटी को हम क्या करेंगे डिवाइड करेंगे तो हंड्रेड से हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट सेवेंटी या ज़ीरो पॉइंट सेवन लिख सकते हैं या ज़ीरो पॉइंट सेवेंटी मीटर, ठीक है। तो टोटल सरफेस ऑफ एरिया क्या होता है, total surface area of cylinder, cylinder is equal to two pi R R plus H. तो two into twenty two upon seven, R की वैल्यू आ गया हमारा ज़ीरो पॉइंट सेवेंटी, फिर आर इधर भी है ज़ीरो पॉइंट सेवेंटी प्लस वन, ठीक है। तो ये हो गया हमारा बेसिकली, तो इसको हम काट देते हैं इससे, हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट टेन, तो हो जाएगा two into twenty two और two, two into twenty two into zero point ten, और ये दोनों प्लस हो जाएंगे तो हो जाएंगे वन पॉइंट सेवेंटी, ठीक है। तो अब इन सबको जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो बेसिकली हमारा जो आंसर आएगा वो आ जाएगा सेवन पॉइंट फोर एट, ठीक है। तो ये मीटर में तो मीटर स्क्वायर, तो हम यहाँ लिख सकते हैं देयरफॉर, देयरफॉर Seven point four eight metre square, seven point four eight metre square sheets, sheets are required, sheets is required, required to make a closed cylindrical, cylindrical tank. बहुत इजी क्वेश्चन था। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर जो थ्री है वो कह रहा है a metal pipe is 77 centimetre long, the inner diameter of the cross section is 4 centimeter and the outer diameter is being 4.4 centimeter. Finds uh, inner curved surface area, outer curved surface area and total surface area. ये क्वेश्चन बहुत इजी है, बस थोड़ा सा लॉन्ग होने वाला। सपोज that क्वेश्चन आपको नहीं समझ में आया तो एक सिलेंडर है, ठीक है, एक है सिलेंडर। अब इसका हमें, इसका बेसिकली क्या है कि देखिए, देखिए सिलेंडर ये देखिए, अब सपोज that ये थोड़ा मोटा होता है ना, ये मोटा होता है, इसका अंदर का डायमीटर अलग हो सकता है, बाहर का डायमीटर अलग हो सकता है, ठीक है। तो इसी तरीके से यहाँ पे दिया है कि इनर डायमीटर, इसके जो इनर का डायमीटर है, अंदर के डायमीटर, तो अगर ये अंदर का हम डायमीटर मान लीजिए, यही मान लेते हैं, अंदर का डायमीटर का फोर सेंटीमीटर है, तो आउटर का डायमीटर मतलब यहाँ से यहाँ तक, तब ये बाहर के पोर्शन तक फोर पॉइंट फोर सेंटीमीटर है, ठीक है। तो और लॉन्ग तो लंबाई तो उतनी रहेगी, चाहे इनर हो तो चाहे आउटर हो, तो लंबाई है सेवेंटी सेवन सेंटीमीटर लॉन्ग, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, इसका इनर कर्व्ड Surface Area, जब हम इनर कर्व्ड Surface Area निकालेंगे तो इनर वाला, अ, डायमीटर का यूज़ करेंगे, उसके, उसका यूज़ करके हम रेडियस निकालेंगे। जब आउटर कर्व्ड Surface Area निकालेंगे तो कर्व्ड Surface Area वही लेटरल Surface Area निकालना है, ठीक है। फिर टोटल Surface Area में देखो, अब यहीं पे हमें अपना विजडम यूज़ करना होगा। टोटल Surface Area में तो हमें इनर आउटर दोनों को प्लस करना होगा, जे-, जे-, जैसे हम इनर को प्लस कर देंगे, आउटर को प्लस कर लेंगे, फिर प्लस ये दो, मतलब एक अंदर वाला एक बाहर वाला, प्लस ये दो, एक अंदर वाला एक बाहर, तो इनका भी हमें निकालना होगा, ठीक है। ये दो जो सर्किल पोर्शन रहेंगे तो इनका भी निकालना होगा, तो ये बात ध्यान रखें। पहले हम फर्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। तो पहला सरफेस हो जाएगा, आ, पहला क्वेश्चन हो जाएगा, तो हम निकाल लेंगे, आ, स-, आ, curved surface area of, curved surface area of inner, ये पाइप है, metal pipe, metal pipe, metal pipe is equal to two pi R H, ठीक है। तो ये हो गया two into twenty two upon seven, R की वैल्यू इनर, इनर का जो डायमीटर दिया है वो फोर है, तो आर की वैल्यू हो गया टू, उसका आधा होता है। फिर एच हो गया हमारा सेवेंटी सेवन, तो इसको जब हम डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा वन वन, तो इसका जब मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये बेसिकली हम पहले लिख लेते हैं क्या क्या बचा है, तो ये, अ, इनका मल्टीप्लाई कर देंगे ट्वेंटी टू, तब इन जो, जब तीनों का हम मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, तीनों का मल्टीप्लाई करने पे आ जाएगा नाइन सिक्सटी एट, ठीक है। तो हम लिख देंगे यहाँ पे नाइन सिक्सटी एट सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो ये हो गया हमारा आंसर फर्स्ट वाला। तो अब सेकंड वाला सॉल्व कर लेते हैं। तो सेकंड वाले का भी वही, अ, curved surface area, curved surface area of metal pipe. देखिए यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात, कर्व्ड Surface Area ऑफ यहाँ पे इनर था, यहाँ पे इनर और यहाँ पे आउटर, ठीक है, आउटर, ठीक है। तो is equal to two pi R H, तो ये हो जाएगा two into twenty two upon seven. यहाँ पे आर की वैल्यू क्या है, ये वाला यूज़ करना, तो ये हो जाएगा हमारा टू पॉइंट टू और इसकी वैल्यू तो सेम ही आएगा। तो इसको हम डिवाइड करेंगे तो ये बच जाएगा two into twenty two into two point two into eleven, ठीक है, ये हो जाएगा। जब इनका हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या आ जाएगा, twenty two into twenty two into two point two, यहाँ पे अलेवन बचा है, तो इनका जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बेसिकली आ जाएगा और, अ, one zero one zero six four point eight centimetre square, ठीक है। अब देखिए आइए थर्ड वाले को सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। अब देखिए थर्ड, जैसा हमारा फर्स्ट वाले का आंसर आ गया, जो इनर कर्व्ड Surface Area है वो आ गया हमारा nine sixty eight, outer curved surface area आ गया वन जीरो सिक्स फोर। अब हमें थर्ड वाला कह रहा है टोटल Surface Area निकालना है। टोटल Surface Area जैसा कि हमने बताया, देख लेते हैं आइए। देखिए basically for your better understanding आप ये देख लीजिए, जैसे सपोज that हम फिर से इमेज बना देते हैं क्योंकि ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा आपको समझने के लिए। ये बेसिकली उसकी जो वो है उसकी चौड़ाई है, ठीक है। तो ये रहा हमारा वो जो पाइप है, ठीक है, तो ये रहा, ठीक है, ठीक है, ठीक है।
तो ये बेसिकली है वो पाइप, ठीक है। अब देखिए हमने यहाँ इनर का area as a 968 centimetre square हो निकाल लिया, क्योंकि इनर की रेडियस अलग हो जाती है, आ, आ, आउटर की रेडियस अलग हो जाती है, थोड़ा सा फोर, फोर पॉइंट फोर रेडियस बढ़ गया था इसकी चौड़ाई की वजह से। अब हमें कह रहा है टोटल Surface Area निकालने के लिए, देखिए जो टोटल Surface Area निकलेगा, अब देखिए सपोज that इसके ऊपर वाला रिंग मैं यहाँ पे बना देता हूँ, ठीक है, जैसे सपोज that ऊपर वाला रिंग ताकि अच्छे से दिखे, ये वाला, ठीक है, ये। अब देखिए जब हमें टोटल Surface Area निकलने के लिए कह रहा है तो ये यहाँ पे ढक्कन थोड़ी ना है, ये ढक्कन नहीं, हमें बेसिकली ये, ये जो रिंग की चौड़ाई इसकी एरिया हमें निकालने के लिए भी कह रहा है। अब हमें इसका जब टोटल Surface Area निकालेंगे तो अब देखिए बाहर का तो एरिया निकल गया और आउटर का भी निकल गया। अब हमें ये जो ऊपर नीचे दो है इसको हमें प्लस करना होगा। अगर इसको प्लस करना है तो हम क्या करेंगे, जो इसको निकालने का एक तरीका है, देखिए जो हमारा, अ, ये जो बड़ा वाला सर्किल है उसका एरिया निकाल के छोटा वाला सर्किल का एरिया निकाल के दोनों को माइनस कर देंगे। देखिए बड़ा वाला सर्किल का एरिया निकालेंगे टू पाई आर स्क्वायर, फिर छोटा वाला सर्किल का एरिया निकालेंगे टू पाई आर स्क्वायर, इन दोनों को क्या कर देंगे सब्ट्रैक्ट, और जो बड़े वाले स-, सर्किल में आर की वैल्यू इतना रखेंगे तो और छोटे वाले में आर की वैल्यू इतना, ठीक है, फोर। तो हमें ये जो रिंग है, जो ऊपर का ये जो रिंग है सराउंडेड एरिया जो यहाँ पे ऐसे रहेगा, सपोज that ऐसे हम अच्छे से बना देते हैं, तो ये जो इसका एरिया निकल जाएगा, ठीक है, इसका एरिया बेसिकली इधर के साइड भी रहेगा। अब डायग्राम में तो उतना अच्छे से बनेगा नहीं, तो उसका एरिया निकल जाएगा, आप इधर से समझ लीजिए, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, तो पहले रिंग का एरिया निकाल ले लेते हैं, एरिया ऑफ रिंग, ठीक है, एरिया ऑफ रिंग, रिंग। अब देखिए दो रिंग है, ठीक है, दो रिंग है, एक नीचे होगा एक ऊपर होगा। तो हम निकाल लेते हैं पहले, तो पहले हमने बताया ना कि ऊपर टोटल सा, मतलब जो आउटर का टो, मतलब, अ, आउटर सर्किल का हम एरिया निकाल के इनर सर्किल से माइनस कर देंगे, लेकिन आउटर सर्किल दो है, एक ऊपर भी है एक नीचे है, तो two outer surface, uh, outer circle, तो two pi r square minus two pi r square. Basically हम यहाँ पे लिख देते हैं, यहाँ पे two, two area, two into area, area of outer circle minus two into area of inner circle, ठीक है, इनर सर्किल, तो वही हो गया। तो area of ring is equal to हो जाएगा एरिया, ताकि आपको अच्छे से समझ में आ गया, इसी, अ, समझ में आ जाए, इसीलिए हमने आपको डिटेल में एकदम बेटर अंडरस्टैंडिंग हो जाए, इसलिए हम, हमने आपको डिटेल में बता दिया, ठीक है। तो ताकि आपको कोई भी two pi r square h, ठीक है, टू पाई आर स्क्वायर सिर्फ, और यहाँ टू पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो ये हो जाएगा two into twenty two upon seven into टू पॉइंट टू का स्क्वायर, ये आउटर है तो टू, इधर भी two into twenty two upon seven into two का स्क्वायर, ठीक है। तो अब हम इसको सॉल्व कर लेंगे तो ये हो जाएगा टू इंटू, जब इसको हम बेसिकली जब पूरा आप सॉल्व करेंगे तो ये आएगा थर्टी पॉइंट फोर टू टू, ठीक है, और ये आएगा twenty five point one four two. अब इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आ जाएगा फाइव पॉइंट एट, तो ये सेंटीमीटर में है तो सेंटीमीटर स्क्वायर, तो ये हो जाएगा एरिया ऑफ द रिंग, ठीक है। तो टोटल Surface Area क्या हो जाएगा, अभी हमारा क्वेश्चन सॉल्व नहीं हुआ, total surface area is equal to क्या हो जाएगा, total surface, surface area is equal to ये curve surface area of inner pipe plus curve surface area of outer pipe plus area of the ring, ठीक है। इन तीनों को आप लिख लीजिएगा, तो हम यहाँ डायरेक्ट लिख देते हैं nine sixty eight plus one zero six four point eight plus ये जो हमने निकाला अभी रिंग फाइव पॉइंट ट्वेंटी एट। तो इन सबको जब आप प्लस कर लेंगे, ऐड कर लेंगे, तो हमारा जो आंसर है वो क्या आ जाएगा, two zero two zero three eight point zero eight centimetre square. तो यही हो जाएगा हमारा आंसर इसका थर्ड वाले का। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, इजी रहता है तो ठीक है, थोड़ा सा ये भी थोड़ा सा लॉन्ग होगा आई थिंक। तो हम इस नेक्स्ट क्वेश्चन को हम अगले वीडियो में डील करते हैं, ठीक है, अगले वीडियो में। तो अब यही इस वीडियो को होता है एंड। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए JAI HIND.